केंदी सरकार की ओर से लाई गई सेना भटी योशना अगनिपत का विरोध हो रहा है लेकिन इस बीच आज एक बार फिड से कल सेना की तरफ से एक साजा प्रेस कॉंफरेंस में गई जिसमें तफसील से बताया गया कि इस योशना से किस तरीके से लाब मिलेगा और इस योशना को वापस नहीं लिया जाएगा सेना के तरफ से साजा प्रेस कॉंफरेंस में इन बातों को सामने रखा किया गया वाई सेना में 24 जून से पहले बैच को लेने के तियारी है और 25 जून को 9 सेना जारी करेगी नोटिफिकेशन ये हाइलाइट्स है दिसंबर के अन्ति तक पहला बैच वाई सेना में शामिल होगा क्या कुछ का आ गया कल की पीसी में हर साल 30 दिन के छुट्टी मिलेगी ये भी का गया और साथी सिकली भर महीने 30 हजार की सालरी मिलेगी और हर साल इंक्रिमेंट होगा रिस्ट, ट्रेवल, ड्रेस, हाडशिप अलाउंस किया किया गया गया मैं आपको एक्जाम्पल देता हूं पता कितनी कैजुल्टी जाती हैं जस्फ फॉर हेल्थ पॉपसेज फ्रॉम हाइल्टिटुड अरियाज आप पढ़िएगा ओके तब आपको पता चलेगा यंग क्यू जुरूरी है ओके एंड क्या जुरू यह क्यूं चाहिए बिकॉज आप सब को मालूम है 2030 के अंदर हमारे देश के अंदर 50% पीपल 25 साल की उमर से कम होंगें क्या यह अच्छा लगता है कि देश की सेना जो रिक्षा कर रही है यह हमारा सिरफ एक ही मुद्दा है कि हम किसी तरीके से यंग हो जाएं इसको स्टड यह चेंज करा गया कि पिछले दो साल के लिए कोविड की वज़े से भरती बंद थी भरती क्यूं बंद थी विकॉज हम नहीं चाहते थे सारे एक जवान जिस तरीके से हम लोग एक अत्रित हैं एक जगा के उपर करे जाएं तो हमने देखा कि इतनी सालों से हम इसकी स्टड यह उसेना में अगनीवीर बैच 1 of 22 के रेजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया 24 जून से शुरू हो जाएगी यह एक ऑनलाइन सिस्टम है जो हमारा वेल स्टाबलिश्ट स्टार एक्जामिनेशन सिस्टम है उसी के तहट यह नोटिफिकेशन और रेजिस्ट्रेशन चादू होग 24 जूलाइ से जो फेज वन ऑनलाइन एक्जामिनेशन है उसकी प्रक्रिया शुरू हो जाएगी और दिसंबर के अंत तक हम पहले बैच अगनीवीर को एन्रोल कर लेंगे और 30 दिसंबर से पहले बैच की ट्रेनिंग शुरू हो जाएगी जो यह आपके सामने दर्शाय गया है यह सबसे पहले जो 17 लाग के करीब है यह उसकी पे है एक सेवा ने दी पैकेज है जिसके अंदर उसका योगदान 5 लाग है गवर्मेंट अपनी तरह से 5 लाग डालेगी इन दोनों के ओपर जो इंटरस्ट दिये जाएगा वो तकरीब अगर मेरे साथ राजिस्तान में बेठा है तो इसको सेम अलाउंस मिलेगा अगर मत्र पर जाएख निए मैं बना दी अगनिवीर के लिए तु मेक चेंज विदाउट पेंट अगर यह चेंज विदाउट पें हमने करना था इससे अच्छा मौका नहीं था पर्ने का इस पर चल रही थी, मैंने आपको बताया, कार्गिल रिवियू कुमिटी, ग्रूप अफ मिनिस्टर्स रिपोर्ट, ये सब सड़ी करते जा रहे थी, बट हमें मौका नहीं मिल रहा था, कि ये कब दरा जाए, because it was a transformative reform, हमें जरूरत थी, आज नहीं 30 साल से जरूरती इस एज को कम करने,